विदेशी यात्री जो अभी तक भारत आए थे प्राचीन काल से आधुनिक भारत तक में, उन सबों के नाम हम लोग देखेंगे। सबसे पहले मेगास्थनीज जो यूनान का यात्री था, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था और इन्होंने इंडिका पुस्तक लिखा था। डायमेकस जो सीरिया के यात्री थे, बिंदुसार के दरबार में आए थे। फाहियान जो चीन के यात्री थे, चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में आए थे। ह्वेनसांग ये भी चीन के थे, हर्षवर्धन के दरबार में आए थे और इसकी रचना है सियुकी। ह्वेनसांग को यात्रियों का राजकुमार भी कहा जाता है। अल्बरूनी ये अरब का यात्री था, गजनवी के साथ भारत आया था और इसकी प्रसिद्ध पुस्तक है किताबुल हिंद। अलबरूनी पहला ऐसा मुसलमान था जिसने पुराण उपनिषद का अध्ययन किया। उसके बाद मार्को पोलो इटली का यात्री था। ये मध्यकालीन यात्राओं का सरताज इसको कहा जाता है मार्को पोलो को। मार्को पोलो रेशम मार्ग से चीन जाने वाला पहला यात्री था। के बाद इब्न बतूता मोरक्को का यात्री था। ये मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था। इसकी प्रसिद्ध पुस्तक का नाम रहला है। मोहम्मद बिन तुगलक ने इसे दिल्ली का काजी बनाया तथा चीन में अपना राजदूत बनाकर भेजा। विजयनगर की यात्रा पर जो यात्री आए थे उनके नाम देखेंगे हम लोग। निकोलो कॉन्टी ये इटली के यात्री थे, देवराय प्रथम के शासनकाल में आए थे। अब्दुल रज्जाक ये ईरान के यात्री थे जो देवराय द्वितीय के शासनकाल में आए थे। और डोमिंगो पायस ये पुर्तगाल के यात्री थे और ये कृष्णदेव राय के शासनकाल में आए थे। कैप्टन हॉकिंस ये जहांगीर के शासनकाल में भारत आए थे। सर थॉमस रो जहांगीर के शासनकाल में भारत आए थे। पीटर मुंडी ये इटली के यात्री थे, शाहजहां के शासनकाल में भारत आए थे। लीवी देव ये रूस के यात्री थे और इन इनकी प्रसिद्ध पुस्तक है हिंदुस्तानी ग्रामर। लीवी देव की प्रसिद्ध पुस्तक हिंदुस्तानी ग्रामर।
अब दूसरा पॉइंट हम लोग देखेंगे, राजाओं द्वारा उपाधि जो धारण किया गया है। अजातशत्रु को, अजातशत्रु ने कुनिक का उपाधि धारण किया था। महापद्म नंद ने प्रथम गैर क्षत्रिय शासक भी इसको कहा जाता है, महापद्म महापद्म नंद को उग्रसेन की उपाधि इन्होंने धारण किया था। सेंड्रोकोटस का उपाधि चंद्रगुप्त मौर्य ने धारण किया था। अमित्रघात का उपाधि बिंदुसार ने धारण किया था। बौद्ध धर्म का उत्पीड़क पुष्यमित्र शुंग को कहा जाता है। ये उपाधि मिला था पुष्यमित्र शुंग को बौद्ध धर्म का उत्पीड़क के रूप में। विक्रमादित्य चंद्रगुप्त द्वितीय ने उपाधि धारण किया था। विक्रमादित्य चौदह राजाओं ने उपाधि ली है। विक्रमादित्य का उपाधि हेमू ने भी धारण किया था, जिसे अंतिम हिंदू राजा के रूप में जाना जाता है। शकरादित्य का उपाधि स्कंदगुप्त ने धारण किया था। लिच्छवी दहित की उपाधि समुद्रगुप्त ने धारण किया था। देवनाम प्रिय मगधाधिराज, देवनाम प्रियदर्शी, ये अशोक ने उपाधि धारण किया था। देवनाम प्रिय देवनाम प्रियदर्शी ये एक शासक थे दशरथ, उन्होंने भी धारण किया था। पोलीब्रोथा के नाम से पाटलिपुत्र को जाना जाता था, जो कि मगध की राजधानी थी। कुछ प्रमुख राजाओं का विवाह। बिंबिसार का विवाह कौशल की राजकुमारी राजकुमारी कौशला देवी के साथ हुआ था। लिच्छवी की राजकुमारी चलना और मद्रकुल की राजकुमारी क्षेमा या क्षेमा से हुआ था। क्षेमा या अक्षेमा इसको बोला जाता है। इन तीनों से विवाह हुआ था बिंबिसार का। चंद्रगुप्त प्रथम लिच्छवी के कुमार देवी के साथ इनका विवाह हुआ था। चंद्रगुप्त द्वितीय का नागवंश की कुबेर नाग की बेटी प्रभावती गुप्त से इसका शादी हुआ था। ग्रह वर्मा का शादी राज्यश्री से हुआ था। उसके बाद पॉइंट हम लोग अगला देखेंगे, प्राचीन काल में राजाओं द्वारा चलाया गया सिक्का।
सिक्का जो है, सबसे पहले देखेंगे वस्तु विनिमय प्रणाली, ये हड़प्पा सभ्यता में ज़्यादा विकसित थी। और ऋग वैदिक और उत्तर वैदिक काल में निष्क और सतमान नामक दो सिक्के चलाए गए थे। निष्क का मतलब आभूषण होता था और सतमान गायों की संख्या होती थी। उसके बाद मौद्रिक प्रणाली, इसमें पॉइंट है। मौद्रिक प्रणाली में महाजनपद में पंचमार्ग सिक्का चलाया गया था। महाजनपद के काल में पंचमार्ग सिक्का राजाओं द्वारा नहीं चलाया गया था, बल्कि व्यापारियों द्वारा चलाया गया था। मौर्य काल में पंचमार्ग सिक्का चलाया गया। सबसे अधिक प्रचलित सिक्का चांदी का था। इसको कासारपन या पन कहा गया। मौर्योत्तर काल में हिंद यवन हिंद यवन जिसे हिंद यूनानी शासक कहा जाता है। स्ट्रेटो द्वितीय ने, स्ट्रेटो द्वितीय पहला राजा था जिसने सो कुषाण सबसे शुद्ध सोने का सिक्का चलाया था, जिसे दिनार कहा जाता था। गुप्त काल में सबसे अधिक सोने के सिक्के चलाए गए। सातवाहन ने शीशे के सिक्के चलाए थे। गुप्त राजा चंद्रगुप्त द्वितीय ने शकों को हराने के बाद चांदी का सिक्का रूपक चलाया था। उसके बाद है महत्वपूर्ण अभिलेख है। बागोज कोई अभिलेख, इसमें आर्य का मूल निवास स्थान मध्य एशिया को बताया गया है। दूसरा अभिलेख है हाथी गुम्पा अभिलेख, ये उदयगिरी पहाड़ी उड़ीसा में स्थित है। इसमें कलिंग राजा खारवेल की जानकारी मिलती है और ये जैन धर्म से संबंधित था। जूनागढ़ अभिलेख शक शासक रुद्रदामन से संबंधित है, जिसने सुदर्शन झील का पुनर्निर्माण करवाया था। पहला संस्कृत का सबसे लंबा अभिलेख था जूनागढ़ अभिलेख। प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख समुद्रगुप्त के विजय अभियान का वर्णन हरिसेन द्वारा लिखा गया। एरन अभिलेख पहला सती प्रथा का प्रमाण इस अभिलेख से मिलता है।
एरन अभिलेख में भानुगुप्त के सेनापति गोपराज के पत्नी ने गोपराज की चलती चिता में जल गई थी। उसके बाद मेहरौली अभिलेख दिल्ली में स्थित लौह स्तंभ में लिखा चंद, जिसकी पहचान चंद्रगुप्त द्वितीय से किया गया है। ऐहोल अभिलेख पुलकेशिन द्वितीय का अभिलेख है। पुलकेशिन द्वितीय ने लिखा कि हर्षवर्धन के दक्षिण विजय अभियान को रोक दिया। उसके बाद है प्राचीन काल के राजवैद्य जीवक, ये बिंबिसार के दरबार में थे, जो एक राजवैद्य थे। धन्वंतरी चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में थे, ये भी एक राजवैद्य थे। चरक ये कनिष्क के दरबार में थे, ये भी एक प्रसिद्ध राजवैद्य थे। चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में कालिदास रहा करते थे। बराहमिहिर जो एक खगोल शास्त्री शास्त्री थे। अमर सिंह जिसकी प्रसिद्ध पुस्तक अम, अमर कोश है। धन्वंतरी जो एक राजवैद्य था। आर्यभट्ट जिसके द्वारा आर्यभट्टिया नामक पुस्तक लिखा गया है। ये पांचों चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में रहा करते थे। कनिष्क के दरबार में अश्वघोष, नागार्जुन और चरक ये तीनों रहा करते थे। अशोक का अभिलेख, बृहद शिलालेख, इसमें चौदह बातें और आठ स्थानों से मिला। बृहद शिलालेख जो है इसमें चौदह बात और आठ स्थानों से मिला है इसमें। उसके बाद इसका स्तंभ लेख भी मिला है और तीसरा इसमें लघु शिलालेख भी मिला है। जैसे भाबरू का अभिलेख, इसे इसमें जो है अशोक का नाम मगधाधिराज मिला है। मास्करी गुर्जरा अभिलेख में इसमें अशोक का नाम अशोक मिला है। रानी का अभिलेख, इसमें अशोक की पत्नी करुवाकी और बेटा तीबर का पता चलता है। रुम्मिनदेई अभिलेख कर प्रणाली का पता चलता है। अशोक का साम्राज्य पूरे भारत में फैला था। उत्तर में शाहबाजगढ़ी से दक्षिण में येसरगुड़ी तक।